भारत से व्यापार को गिड़गिड़ा रहा pakistan, क्या है मामला? आइए जानते हैं। pakistan के विदेश मंत्री ने हाल ही में एक बयान दिया था। इसमें इन्होंने कहा था कि pakistan Bharat के साथ व्यापार फिर शुरू करने पर गंभीरता से विचार कर रहा है। उनके इस बयान के बाद दोनों देशों के बीच लंबे समय से निलंबित बातचीत पर दुनिया का ध्यान गया। हालांकि इस्लामाबाद ने पुष्टि की कि उसकी आर्थिक नीति में कोई बदलाव नहीं होगा। पाकिस्तानी विदेश मंत्री इशाक डार ने हाल ही में लंदन की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में भारत से व्यापार शुरू करने के संकेत दिए थे। जम्मू और कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा देने वाले अनुच्छेद 370 को Bharat ने 2019 में खत्म कर दिया था। pakistan में पूर्व भारतीय उच्चायुक्त अजय बिसारिया ने कहा कि व्यापार को फिर शुरू करने की धारणा नई नहीं है। पूर्व राजनयिक ने जोर देकर कहा, Bharat से कच्चे माल पर pakistan की अर्थव्यवस्था और विशेष रूप से इसका कपड़ा उद्योग निर्भर करता है। व्यापार शुरू करने पर इसे ही फायदा होगा। उन्होंने कहा कि इस मुद्दे पर pakistan को आंतरिक परामर्श की जरूरत है, साथ ही Bharat के साथ शांत कूटनीति की भी जरूरत है, ताकि जब जून में Bharat की नई सरकार कार्यभार संभाले तो प्रस्ताव सामने हो। pakistan के विदेश कार्यालय की प्रवक्ता मुमताज जहरा बलोच ने कहा कि pakistan की नीति में कोई बदलाव नहीं है। pakistan में जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट्स ने डार के बयान की आलोचना की है। स्तंभकार और सार्वजनिक नीति विशेषज्ञ मुशर्रफ जैदी ने कहा, विदेश मंत्री
इशाक डार ने Bharat के साथ व्यापार की बात की। pakistan के एलीट वर्ग की आदत है कि वह दोस्ती का हाथ मांगता रहा है, जो कि अस्तित्व में नहीं। यह चिंता की बात है, लेकिन नया कुछ भी नहीं। डार पिछली सरकार में वित्त मंत्री रह चुके हैं और उन्हें पता है कि pakistan के आर्थिक हालात कितने खराब हैं। pakistan के व्यापारियों के लिए Bharat से ट्रेड न होना चिंता का विषय है, क्योंकि अभी सामान दुबई या अन्य देशों के जरिए pakistan पहुंचता है। विल्सन सेंटर में दक्षिण एशिया संस्थान के निदेशक माइकल कुगेलमैन ने दोनों देशों के बीच जल्द व्यापार शुरू होने की संभावनाओं पर संदेह व्यक्त किया। उन्होंने समझाया, दोनों पक्षों के अतीत में भी संबंध खराब रहे हैं, लेकिन व्यापार होता रहा है। लेकिन हाल के वर्षों में वे एक निराशाजनक स्थिति में आ गए हैं, जहां राजनीतिक विचार दोनों को पीछे खींचते हैं। उन्होंने कहा, बड़ी अर्थव्यवस्था होने के कारण pakistan के साथ व्यापार में Bharat को बहुत कम फायदा है, उसे और सस्ते आयात की जरूरत नहीं है। उन्होंने आगे कहा, मुझे उम्मीद नहीं कि Bharat अपने चुनावों के बाद व्यापार शुरू करेगा, क्योंकि Bharat में सत्ताधारी दल के वापसी की संभावना है, और जब तक pakistan आतंकवाद से जुड़ी चिंताओं पर कार्रवाई नहीं करता, तब तक वह कोई बातचीत नहीं करेगा।